Hey guys, welcome back to our channel उम्मीद है कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे आज हम डिसकस करेंगे UPS College के बारे में जो कि देहरादुन में आपको देखने को मिलेगा सबसे पहले हम इसकी basic चीज़े जान लेते हैं अगर हम UPS College के full form की बात करें तो इसका full form होता है University of Petroleum and Energy Studies ये कॉलेज आपको देहरादुन उत्राखन में देखने को मिलेगा इस कोर्स में आपको UG courses भी कराए जाते हैं और PG courses भी कराए जाते हैं जैसे कि आपको engineering हो गया, management हो गया, law हो गया किनी भी courses होते हैं वो सारे इसमें कराए जाते हैं इसका जो campus है काफी जादा luxurious है और eco-friendly है with modern facilities के साथ तो ये रही इसकी basic जानकारियां अब हम देख लेते हैं ये कहां से affiliated है और कहां से aggregated है ये BCI से approved है और NAC A Plus इसको मिला हुआ है और UGC से ये approved है अगर हम इसके courses की बात करने कि ये कौन-कौन से courses provide करता है तो ये लगभग सारे courses आपको provide करता है जिसे B.Tech हो गया, B.B.A. हो गया, MBA हो गया, B.B.A. प्लस MBA हो गया, B.C.A. हो गया, Bachelor of Designs हो गया या फिर Pharmacy हो गया अब हम इनके courses and fees के बारे में detail में बात कर लेते हैं इनके courses की कितनी total fees आपको देनी पड़ेगी अगर आप इस college में पढ़ाई करने के लिए जाते हो तो सबसे पहले हम B.Tech की बात करते हैं अगर हम इसके B.Tech first year की बात करें अगर हम B.Tech की first year की बात करें तो उसकी जो fee's हो है 3,16,800 रुपे first year की second year की जो fee's हो है 3,23,000 and third year की fee's हो है 3,97,200 रुपे and अगर हम इसकी total fees की बात करें तो होगी 10,10,000 रुपे total fees and अगर हम MBA की fee's की बात करें तो MBA की जो first year की fees है वो आपको देखने को मिलेगी 7,63,200 रुपे MBA की जो 2nd year की फीज है वो है आपकी 8,88,800 रुपे जो टोटल फीज हो जाती है MBA की वो हो जाती है 15,72,000 रुपे टोटल अब हम देख लेते हैं BBA प्लस MBA की कितनी फीज आपकी लगेगी इसमें तो BBA प्लस MBA की फीज जो आपको यहाँ पे देनी पड़ेगी 1st year की वो है 3,14,000 2nd year में आपको 3,36,000 रुपे देनी पड़ेगी 3rd year में आपको 3,16,000 रुपे देनी पड़ेगी नहीं तो बहुत सारे colleges और भी उत्रागंड में आप वहाँ पे admission ले सकते हो कम फीज में तो अब हम next course के बारे में देख लेते हैं कि उसकी क्या फीज है तो अब हम BCA के बारे में देखते हैं कि BCA की 1st year की जो फीज है वो है 1,62,600 रुपे 2nd year की जो फीज है वो है 1,72,200 रुपे 3rd year की जो फीज है वो है 1,82,600 रुपे और जो इसकी total फीज है वो है 1,70,200 रुपे इसकी total फीज आपकी BCA की अब हम देख लेते हैं bachelor of design में कितनी आपकी 1st year की फीज, 2nd year की फीज है तो जो 1st year की फीज है वो है 4,65,400 रुपे 2nd year की जो फीज है वो है 4,93,200 रुपे 3rd year की जो फीज है वो है 5,22,400 रुपे 4rd year की जो फीज है वो है आपकी 5,54,000 रुपे total तो इसकी जो total फीज आपको बनेगी वो बनेगी 20,35,000 की अब हम last course के बारे में discuss कर लेते हैं जो की फार्मेसी इसकी जो 1st year की फीज आपको लगेगी वो होगी आपकी 2,64,000 रुपे 2nd year की जो आपकी फीज है वो है आपकी 2,18,800 रुपे 3rd year की फीज है जो आपकी B-Farma की वो है 2,31,800 रुपे जो 4th year की फीज है वो है आपकी 2,46,000 रुपे तो इसकी जो total फीज हो जारी है वो हो जारी है 9,3,000 रुपे तो यह रहे इनके courses and fees अब हम देख लेते हैं कि इनके hostel की क्या फीज है अब कितना highest placement college में गया है अगर हम hostel की बात करें तो जो boys hostel की फीज है पर year वो है 1,65,000 रुपे पर year और जो girls की फीज है 1,57,500 रुपे अगर हम इसके highest placement की बात करें तो इसमें 50 लाग तक highest placement गया हुआ है अगर हम इसके average placement की बात करें तो इसमें average placement जो है वो depend करता है कि आप कौन सा course कर रहे हो उसकी कितनी फीज है तो उसी हिसाब से average placement लगता है लेकिन आपको अगर मैं मोटी मोटा बता दूँ तो अगर आप B-TEC करते हो तो B-TEC की जो फीज है इसकी वो है आपकी 18,32,000 तो इसमें जो average placement आपका लगता है B-TEC का अगर इस college के बारे में आप detail में जानना चाते हैं इसके scholarship के बारे में जानना चाते हैं और यहाँ के coupon code के बारे में जानना चाते हैं जिससे आपको en चिनपакс आप coupon code लेना चाते हैं श्क्रीम पर जो number दिया गया वहाँ से हुम में झाल झाल